दोस्तों एक बार अगर आपके चैनल पर subscriber मोड ऑन हो गया ना, तो फिर जो आपका subscriber का प्रॉब्लम है ना कि 1000 subscriber कैसे कंप्लीट होगा, कहां से कंप्लीट होगा, ये प्रॉब्लम का जड़ ही आपका खत्म हो जाएगा। यानी कि आपके चैनल पर आपको पता भी नहीं चलेगा और आपका 1000 subscriber कंप्लीट हो जाएगा। और यहाँ पर subscriber मोड ऑन होने से होता क्या है, यहाँ पर देखो आपके चैनल पर देखिए अपने आप, जो कि कभी आपके चैनल पर subscriber नहीं बढ़ता, यहाँ पर देखो, लेकिन अचानक देखो एक एक दिन में यहाँ पर ग्राफ ऊपर चल जाता है subscriber का। यहाँ पर देखो पहला दिन मैंने subscriber मोड ऑन किया, यहाँ पर ऊपर चल गया। अब दूसरा बार यहाँ पर देखो फिर से ऊपर गया ग्राफ, और यहाँ पर देखो तीसरा बार। और आप ही यहाँ पर समझो कि बीच में आखिर मेरा क्या हुआ, एक दो भी subscriber नहीं बढ़ा है, लेकिन आखिर बीच बीच में यहाँ पर मेरे चैनल पर आखिर ये ग्राफ ऊपर क्यों जा रहा है। आप लाइव यहाँ पर देखो, ये जो ग्राफ आपको ऊपर दिख रहा है ये क्यों जा रहा है, क्योंकि इस टाइम मेरा subscriber मोड ऑन हुआ था मेरे चैनल का। तो आपके चैनल पर अगर एक बार अगर subscriber मोड को अगर आप ऑन कर देते हो ना, तो फिर जो subscriber का टेंशन है ना, ये आपका खुद कंप्लीट होने वाला है। अब यहां पर होता क्या है, जब अपने subscriber मोड को ऑन कर देते हो ना, तो लोग सब्सक्राइब करना पड़ता है आपके चैनल को। यानी कि कोई भी अगर व्यूअर आपके वीडियोस को देखता है ना, तो वो आपके चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए मजबूर हो जाता है। तो आपको बस करना क्या है कि आपको अपने youtube channel का subscriber मोड को ऑन करके छोड़ना है। और यहाँ पर सिर्फ मेरे इस चैनल नहीं, पहले मेरे देखिए main channel creator search 2.0 पर subscriber ऐसे डेली बढ़ता है, एक हजार आठ सौ सात सौ डेली बढ़ता है। लेकिन जब मैंने अपने youtube channel का subscriber मोड को ऑन किया ना, तो उस दिन का ग्राफ यहाँ पर देखो ऊपर चल जाता है। फिर देखो किसी दिन subscriber मोड ऑन करते ही मेरा ग्राफ ऊपर जाता है। तो subscriber मोड ऑन करने का बेनिफिट यही है कि उस दिन आपका जो subscriber का ग्राफ है वो बहुत ही तेजी से बढ़ता है। और अगर आप अपने youtube channel का subscriber मोड ऑन करते हो ना, तो एक दिन के भीतर आपका हजार subscriber कंप्लीट हो सकता है। और ये डिपेंड करता है आपके चैनल पर। लेकिन बस इस subscriber मोड ऑन करने से यही होता है कि लोग आपके चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए मजबूर हो जाता है, नहीं कि उसको सब्सक्राइब करना पड़ता है। लेकिन ये subscriber मोड ऑन करना कहां से है और कैसे आपके चैनल पर हजार subscriber कंप्लीट होगा, वो भी एक दिन में, अगर आप वो जानना चाहते हो ना, तो चलिए करते हैं वीडियो स्टार्ट। लेकिन इससे पहले कल का यहाँ पे Winner देखो, इस भाई के चैनल में प्रमोशन कर दिया हूं। बाकी अगर अपने चैनल का प्रमोशन करवाना चाहते हैं तो आपको करना क्या है, तो अगर आप इस चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है और कमेंट बॉक्स में आपको कुछ भी कमेंट कर देना है। नेक्स्ट टाइम हो सकता है कि आपका चैनल में प्रमोशन कर दूं। तो चलिए करते हैं वीडियो स्टार्ट। तो यहां पर देखिए दोस्तों, मैं आ चुका हूं मोबाइल स्क्रीन पर। अब चलिए मैं आपको लाइव दिखाता हूं कि कैसे अपने youtube channel का आप subscriber मोड को ऑन करके और अपना एक हज़ार subscriber कंप्लीट कर सकते हो। और subscriber मोड ऑन करने से यही होता है कि लोग खुद आपके चैनल को सब्सक्राइब करता है, सब्सक्राइब करने के लिए मजबूर हो जाता है। तो सबसे पहले इसके लिए देखिए यहां पर आपको क्या करना है कि आपको अपने youtube application को ओपन करना है। तो youtube application को मैं अपना ओपन कर लेता हूं। अब ओपन करने के बाद यहां पर देखिए सबसे पहले youtube application में जो आपको प्लस का आइकन दिखता है, जहां से वीडियो अपलोड करते हो, तो यहां पर सिंपल आपको प्लस आइकन पर क्लिक कर देना है। और क्लिक करके यहां पर देखिए वीडियोस का, शॉर्ट्स का, लाइव का, पोस्ट का आपको ऑप्शन मिल जाता है। तो आपको करना क्या है, यहाँ पर देखिए लाइव वाला जो ऑप्शन है ना, लाइव पर आपको यहाँ पर कर देना है क्लिक। और लाइव पर क्लिक करने के बाद देखिए ये लाइव हो रहा है मेरा, ठीक है, मैं मेरा फेस दिख रहा है। तो सिंपल यहाँ पर क्या करना है, आप पहले ये चूज कर लो कि लाइव आप कैसे करना चाहते हो। हॉरिजॉन्टल यहाँ पर देखते हो इस प्रकार से आप यहाँ पर क्लिक करके देखते हो, हॉरिजॉन्टल या फिर इस प्रकार से आप जैसे आप करना चाहते हो, तो इस प्रकार से पहले कर लो। इसे मैं क्या करता हूँ, इसको कर लेता हूँ। अब उसके बाद यहाँ पर देखो आपको यहाँ पर क्या करना, उसके बाद यहाँ पर देखिए आपको एक पेंसिल का आइकन दिखता है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। और क्लिक करके यहाँ पर देखिए कुछ चीज़ें आपको यहाँ पर ध्यान देना है subscriber मोड ऑन करने से पहले। वो चीज़ क्या है, सबसे पहले यहाँ पर एक कोई टाइटल देना आपको लाइव का। टाइटल क्या देना है यहाँ पर, जैसे कि मैं लिखता हूँ, चलिए 200, ठीक है। तो टाइटल मैंने दे दिया यहाँ पर देखिए 200 subscriber 2 मिनट में ले जाए, क्योंकि मेरा जो जितना सा subscriber है वो यूट्यूबर है, ठीक है। तो उसके लिए subscriber मैं जैसे कि यहाँ पर subscriber इसलिए लिखा हूँ, ठीक है। तो आप जिस प्रकार से आपका चैनल है जिस कैटेगरी का, तो अपने हिसाब से यहाँ पर लाइव में कुछ भी टाइटल आप दे सकते हो। अब उसके बाद यहाँ पर देखिए विजुअलिटी जो है, विजुअलिटी पर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पर हमेशा आपको अनलिस्टेड रखना है पहले। अभी पब्लिक आपको नहीं करना, पब्लिक कब करना है मैं आपको दिखाऊंगा। subscriber मोड जब ऑन हो जाएगा उसके बाद आपको पब्लिक करना है। तो ये देखो मैंने अनलिस्टेड कर लिया। अब उसके बाद यहाँ पर देखिए आपको नेक्स्ट ऑप्शन मिलता है ऑडियंस का, तो ऑडियंस पर क्लिक करके हमेशा आपको यहाँ पर भी नो रखना है और यहाँ पर भी नो रखना है, ताकि सभी ऑडियंस के पास आपका ये लाइव जाने वाला है। अब उसके बाद यहाँ पर देखो आपको मिलता है यहाँ पर देखिए शेड्यूल का ऑप्शन, तो शेड्यूल पर आपको यहाँ पर क्लिक करना है और क्लिक करके अभी इसे टाइम हो रहा है आठ बज के इक्यावन मिनट। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, अभी टाइम अपना पहले मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। आज का डेट में इक्कीस तारीख सेलेक्ट कर लिया और यहाँ पर आठ बज के और यहाँ पर कर देता हूँ इक्यावन से क्या करता हूँ मैं नौ बजे कर देता हूँ, ठीक है। आठ बज के इक्यावन आने के दस मिनट बाकी है नौ बजने में, तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ नौ बजे कर देता हूँ। चलिए, तो इस प्रकार से मैंने क्या किया, शेड्यूल में यहाँ पर नौ बजे मैं अपना टाइम सेलेक्ट कर लिया। बाकी यहाँ पर देखिए एडवांस सेटिंग जो दिख रहा है ना, तो एडवांस सेटिंग में आपको क्या करना है, यहाँ पर अगर आपका जैसे कि मोनेटाइजेशन ऑन है तो आप यहाँ पर ऑन कर सकते हो, बाकी इसको छोड़ देना है, ठीक है। अब उसके बाद देखिए ये सारा सेटिंग करने के बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट पर कर देना है क्लिक। अब जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे ना तो आपका देखिए लाइव यहाँ पर शेड्यूल में लग जाएगा। कितना नौ बजे लाइव होगा मेरा, दस मिनट बाद अभी से, ठीक है। अब देखिए आप चाहो तो अपना थंबनेल यहाँ से अटैच कर सकते हो, अपना लाइव में यहाँ पर टैग थंबनेल पर क्लिक कर सकते हो और आप यहाँ पर इस प्रकार से कुछ अपना एक थंबनेल लगा सकते हो। तो यहाँ पर देखो मेरा थंबनेल भी ऐड हो गया। अब थंबनेल ऐड होने के बाद मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर देखिए आपको गो लाइव पर आपको क्लिक नहीं करना है, यहाँ पर देखिए आपको डन पर क्लिक कर देना है। और डन पर क्लिक करने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पर देखिए इस प्रकार से आप एक बार यूट्यूब एप्लीकेशन को कट कर लेना है और कट करके दोबारा यूट्यूब एप्लीकेशन को ओपन करना है। अब देखिए आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको अपने चैनल को सर्च करना है। तो यहाँ पर मैं क्या लिखता हूँ, जैसे कि मेरा चैनल का नाम है यूट्यूबर ज्ञान, तो यूट्यूबर ज्ञान में सर्च किया और सर्च करने के बाद देखिए मेरा चैनल आ गया है। अब देखिए सिंपल आपको लाइव वाला ऑप्शन में जाना है, यहाँ पर देखिए लाइव का ऑप्शन मिलता है, इस पर जाना है। तो यहाँ पर देखिए एक लाइव आपको मिलेगा अनकमिंग, यहाँ पर देखिए जिसको मैं अभी शेड्यूल किया हूँ नौ बजे, यहाँ पर देख सकते हो। अब इस लाइव को क्या करना है, इस लाइव को ओपन करना है, ठीक है। ओपन यानी कि प्ले कर देना है। अब प्ले करने के बाद यहाँ पर देखिए यहीं पर आपको मेन सेटिंग ऑन करना है subscriber मोड को। तो कैसे करना है, यहाँ पर देखिए लाइव के आपको कमेंट में जाना है और कमेंट में जाने के बाद यहाँ पर देखिए आपको मिलेगा एक सेटिंग का आइकन, तो इस सेटिंग आइकन पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करके यहाँ पर देखिए कम्युनिटी मॉडरेशन आपको ऑप्शन मिल रहा है, इस पर क्लिक कर लो। और यहाँ पर देखिए सबसे नीचे यहाँ पर देखिए आपको क्या मिला, लाइव चैट ऑन, और यहाँ पर देखिए पार्टिसिपेट मोड, तो पार्टिसिपेट मोड पर क्लिक करके और यहाँ पर देखिए आपको मिलता है subscriber मोड। तो इस subscriber मोड को यहाँ पर आपको ऑन करना है और यहाँ पर टाइम क्या करना है, एनी ड्यूरेशन रखना है, ताकि कोई भी अगर तुरंत कोई सब्सक्राइब करता तुरंत वो लाइव में कमेंट कर सके। और इस प्रकार से यहाँ पर देखिए एक मिनट पांच मिनट सेलेक्ट नहीं करना है, आपको एनी ड्यूरेशन रखना है, इसको ऑन कर देना है इस प्रकार से, ठीक है। अब देखिए इसको करके और आप यहाँ पर जैसे इस प्रकार से इसको कट करते हैं, बैक करते हैं ना, subscriber मोड देखिए आपका यहाँ पर ऑन हो गया।
अब आपको क्या करना है, इसको बस यही कर कर आपको यहाँ पर छोड़ देना है। अब क्या हुआ, यहाँ पर देखिए यूट्यूबर ज्ञान trusted one subscriber mode only, यानी कि अब क्या होगा, तो अब यही होगा, यहाँ पर देखिए जितने भी लोग, अब क्या करना है, 10 मिनट आप शेड्यूल किए हो टाइम अपना लाइव का, तो 10 मिनट बाद आपको लाइव आना है। और लाइव आने के बाद आपके इस लाइव में जितने लोग जुड़ेंगे ना, तो पहले आपके चैनल को उसको सब्सक्राइब करना होगा, तब वो आपको कमेंट कर सकता है। तो जो भी आपसे कोई सवाल पूछना चाहेगा, कुछ भी अगर क्वेश्चन करना चाहेगा ना, तो पहले आपके चैनल को उसको सब्सक्राइब करना होगा। बिना सब्सक्राइब किए वो कमेंट आपके चैनल पर नहीं कर सकता, आपके इस लाइव में कमेंट नहीं कर सकता है। तो आपको इस प्रकार से subscriber मोड को अपना ऑन करना है और आपको क्या करना है, डेली लाइव आना है, ठीक है। और लाइव आकर आप जितना ऑडियंस आपके पास है उसके हिसाब से आपको लोग लाइव में आप जुड़ेंगे और उससे क्या होगा कि लोग सब्सक्राइब भी करेंगे, क्योंकि बिना सब्सक्राइब किए वो कमेंट ही नहीं कर सकता है। तो इस प्रकार से अपने subscriber मोड को ऑन करके और अपने चैनल पर लाइव आ सकते हो। और लाइव आने के बाद क्या होगा, जितने भी ऑडियंस आपके इस लाइव में जुड़ेगा सब कोई आपके चैनल को सब्सक्राइब करेगा। तो इस प्रकार से अपने यूट्यूब चैनल का subscriber मोड को ऑन करके और अपना एक हज़ार subscriber आप कंप्लीट कर सकते हो।